Hey friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए halwa बनाने की recipe लेके आई हूँ। वो भी बहुत ही सिंपल सा halwa है, केले का halwa सूजी के साथ। आप सबको बहुत पसंद आएगा। यदि आपने अब तक नहीं खाया तो प्लीज़ इसको बनाइए और एक बार खा के ज़रूर अपने फीडबैक शेयर कीजिए। बहुत ही सिंपल सा है, इसको बनाना सिंगल pan recipe है। पाँच मिनट में यह halwa बन के तैयार हो जाता है बिना किसी झंझट के। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक पैन ले लेना है, कढ़ाई, उसमें तीन से चार टेबलस्पून आपको घी डाल देना है। तो जब आप इसमें घी डालेंगे उसके बाद में क्या करना है, हाफ कप सूजी डालनी है, एकदम बारीक वाली जो सूजी आती है ना, फाइन सूजी, वो आप इसमें यूज़ कीजिएगा इसके फ्लेवर को एनहांस करने के लिए। उसको दो से तीन मिनट रोस्ट कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए बहुत अच्छे से इसके दाने अलग से हो गए हैं, तब ये परफेक्ट हो गया रोस्ट। तब मैं इसमें डाल रही हूँ केला, एक से दो केले आप ले सकते हो हाफ कप सूजी के लिए, उससे ज़्यादा केला यूज़ नहीं करना है। और केले को इस तरह से मिक्स करना है, उसको स्पून से मैश करते हुए प्रेशर से, ताकि वो सूजी के साथ पूरा अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, केला और सूजी आपस में मिक्स हो जाए परफेक्टली। ये देखिए इस तरीके से मिक्स हो गया है, एकदम अच्छे से मैश कर दिया केले को भी हमने। तब मैं क्या कर रही हूँ, इसके अंदर नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि है दूध, हाफ कप दूध डालना है, हमें कोई गर्म नहीं करना है दूध को, जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर milk पड़ा है, दूध पड़ा है, उसको यूज़ कर लेना है। हाफ कप सूजी लिया तो हाफ कप ही दूध इसमें डाल रही हूँ और इसको अच्छे से हमको हिलाते रहना है दो तीन मिनट तक, मतलब इसको कुक कर लेना है, दूध को अच्छे से इसमें मिक्स कर देना है। जब ये पैन की साइड से मतलब घी रिलीज़ होने लग जाएगा ना दो तीन मिनट बाद जब हम इसको कुक करेंगे तो ये एक सा हो गया है, एक साथ आ गया है। तब मैं इसमें शुगर डाल रही हूँ। शुगर आपको बहुत कम डालनी है, एक से दो चम्मच बहुत है शुगर, क्योंकि केला ऑलरेडी स्वीट होता है तो एक्स्ट्रा शुगर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और यदि आप अपने बच्चों के लिए बना रहे हो तो उसमें मैं कहूँगी शुगर ऐड मत कीजिए, क्योंकि शुगर वैसे भी हार्मफुल है। तो बस आपको हेल्दी बनाना है तो इसमें शुगर हटा दीजिए, केवल बनाना का फ्लेवर रहने दीजिए, स्वीटनेस। और अब इसमें थोड़े से चॉप ड्राई फ्रूट डाल दीजिए अपनी पसंद के, और उसके साथ ही पीसी हुई इलायची। दोनों बहुत ही इसके फ्लेवर को, टेस्ट को अच्छा बना देंगे आपके लिए और सबको बहुत पसंद आएगा ये halwa जब आप बनाएंगे तो। तो ये एक healthy recipe हो गई है, आप अपने घर में किड्स के लिए भी बना सकते हो, उनको सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में बना के दीजिए, बहुत ही हेल्दी है। शुगर मत ऐड करिए और बनाना का जो स्वीटनेस है वो रहने दीजिए। और ये देखिए इस तरह से एक बाउल में मैंने डाला halwa और प्लेट में डीमोल्ड कर दिया इसको, देखिए, और बस इसको गार्निश कर दीजिए, डेकोरेट कर दीजिए और आपका halwa रेडी है। Thank you friends for watching, bye, tata.